ये जो व्हाइट पेपर है, मैं बस इतना बता दूं इसके, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले इसकी एक कॉपी हमको भी मिली है, लंबा चौड़ा डॉक्यूमेंट है, उसको नहीं पूरा तो नहीं पढ़ पाए, लेकिन तीन हिस्सों में है। 2000 भाग एक में 2014 की अर्थव्यवस्था और नुकसान की विरासत, ये शीर्षक है। भाग दो में व्यापक भ्रष्टाचार का जिक्र है, यानी 2004 से 2014 के बीच के भ्रष्टाचार का। और भाग तीन में संकट, निराशा और पक्षपात की स्थिति से अर्थव्यवस्था का बचाव, ये कैसे किया मोदी सरकार बनने के बाद प्रधानमंत्री ने, इसका जिक्र इसमें किया गया है। तो मतलब मान के चलें कि तो एक तो 10 साल यूपीए की कांग्रेस पार्टी की सरकार के खिलाफ आपने इसमें आंकड़े जुटाए हैं, शुरुआत वहीं से की आपने, आपने बताया होगा कि कितनी बर्बाद हालत में अर्थव्यवस्था मोदी जी को मिली थी।
देखिए सौरभ जी, ये जो वाइट पेपर है ये हम 10 साल पहले भी ला सकते थे, लेकिन इससे जो है आने वाले समय में जो निवेशक भारत में रुचि ले रहे थे उसको बहुत नुकसान पहुंचता। आज जब नौ साल, साढ़े नौ साल के बाद हमने अपना कार्यकाल लगभग जो दो कार्यकाल पूरा किया है, तब ज़रूरत है कि लोग समझें और लोग जाने कि जो 2004 से 2014 का जो डेकेड था, जिसको आप इंग्लिश में लॉस्ट डेकेड कहते हैं, वो एक व्यर्थ दशक था।
अच्छा।
और उसका जो है विवरण काफ़ी डिटेल में उसमें किया गया है। देखिए, जब वाजपेयी जी की सरकार 2004 में गई तो उस समय जीडीपी का जो दर था वो लगभग 8 प्रतिशत था और हमने क्रेडिट भी दिया है कांग्रेस को, भले ही कांग्रेस ने मेहनत नहीं किया हो पहले चार साल में जो वाजपेयी जी के रिफॉर्म्स थे और जो ओवरऑल ग्लोबल इकोनॉमी में बूम था, उस वजह से इन लोगों ने उस दर को मेंटेन किया। लेकिन 2008 में जो ग्लोबल रिसेशन हुआ उसके बाद इनमें वो क्षमता नहीं थी कि ये देश की आर्थिक व्यवस्था को बिता पाए, बचा पाए। ना तो इन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट किया, ना तो इन्फ्लेशन की दर को रोक पाए। लगभग आधे से ज़्यादा महीनों में जो यूपीए टू की सरकार थी उसमें इन्फ्लेशन दर जो था या तो 10 परसेंट के रेंज में था या उससे अधिक था। और आपको पता है कि किस तरह इन्होंने पेट्रोल की प्राइस को आर्टिफिशियली कम करने के प्रयास में इतने ऋण लिए कि उसका खामियाजा कई सालों तक हमारी सरकार को भुगतना पड़ा। तो ये सारे कारण थे जिसकी वजह से अंत में जब इनका कार्यकाल पूरा हुआ तो 2014 में जब ये पहली बार आए थे तो 8 परसेंट का जीडीपी दर था। जब ये गए तो आखिरी वर्ष में जीडीपी दर इस देश का 4.6 परसेंट था। और जब हम और आज जब पूरी वैश्विक इकोनॉमी जो है स्ट्रगल कर रही है, आज भारत जो है largest, fastest growing largest economy पिछले तीन वर्षों से है और आने वाले जितने भी एस्टिमेट्स हैं आने वाले चार या पाँच वर्षों में ये स्टेटस भारत का कायम होगा। तो ये पूरा परिप्रेक्ष्य हमने एक तरह से जनता के सामने रखा है और कोई भी जिम्मेदार सरकार के लिए ये बहुत साहस का कार्य है कि ये पूरा लेखा जोखा जो है पिछले बीस वर्षों का एक प्रकार से जनता के समक्ष रखा।